किसान भाइयों नमस्कार। आज हम फिर लड़वा गांव में हैं, चौधरी दलबीर सिंह जी के खेत में। और जैसा कि मैंने पहली वीडियो में बताया था कि आप उद्यान विभाग से ही नौकरी करने के बाद सेवानिवृत्त होकर के और बागवानी को ही अपना लक्ष्य बना करके गांव में रह करके बागवानी पर ही विशेष काम कर रहे हैं। आपने जैसे एप्पल बेर की बागवानी की, लीची की बागवानी की, चीकू की बागवानी की, अमरूद की आप सफलतापूर्वक कर ही रहे हैं। तो इसी क्रम में आपने पपीते के भी पौधों की कुछ रोपाई की और इसको भी आप इस दृष्टि से कर रहे हैं कि यदि ये भी किसानों के लिए आर्थिक रूप से लाभकारी होगा तो आगे इसको इसका क्षेत्रफल बढ़ाएंगे। तो आइए सबसे पहले अनुरोध करता हूं चौधरी साहब से अपना एक बार पूरा परिचय।
डॉक्टर साहब, पहले आपका यहाँ स्वागत है। मैं दलबीर सिंह हॉर्टिकल्चर से ही रिटायर हुआ हूँ। तो वहाँ भी मुझे बहुत शौक़ था, पहले घर का भी बहुत ज्ञान था अपनी फ़ार्मिंग का। तो मैंने इसको परिवर्तन किया कि इसको उद्यान में बदला जाए।
जी।
अब उद्यान की मैं वैरायटी भी बहुत चेंज कर रहा हूँ।
हम्म।
भाई मैंने लीची भी लगा रखी है, चीकू लगा रखा है, अमरूद लगा रखा है, सबकी सफल खेती हो रही है।
जी।
पपीते की भी की है पहले, अब भी कर रहा हूँ।
जी।
बहुत अच्छी लाभकारी खेती है पपीते की भी, पर इस साल जो है सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, भाव की हो रही है इसमें।
मार्केट रेट इस बार डाउन है, हम्म।
बहुत ज़्यादा डाउन है, तो इससे लाभ इतना नहीं हो रहा है।
अच्छा, ये वैरायटी कौन सी है पपीते की?
ये रेड लेडी है जी, जिसमें नर नहीं निकलते।
अच्छा अच्छा, नर नहीं निकलते। हाँ हाँ, अच्छी प्रजाति है ये।
हाँ जी, हाँ जी, और अच्छी फसल है इसकी।
हाँ, तो अभी तक इससे आप कितनी तुड़ाई कर चुके हैं, कितने फलों की तुड़ाई कर चुके हैं?
इससे हम पाँच कुंटल की तुड़ाई कर चुके हैं।
अच्छा, और पूरे इस प्लॉट से आप कितना अंदाज़ा लगा रहे हैं, कितना फल आसपास आपको मिल जाएगा?
हाँ जी, हम पचास कुंटल का एवरेज लगा। हाँ जी, हाँ जी, इतना मिलेगा।
जी, ठीक है। तो मतलब अभी ज़्यादा गारंटी के साथ तो नहीं किया जा कहा जा सकता कि इसका आर्थिक आकलन क्या रहेगा, लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि गन्ने से बेहतर ही रहेगा, है ना?
हाँ, अगर रेट मिलते हैं तो गन्ने से बेहतर रहेगा, अगर रेट नहीं मिलते तो गन्ने से नीचे रहेगा।
हम्म। जी जी। हम्म। हाँ। अच्छा, एक जैसे इसमें वायरस की दिक्कत आती है पपीते में और कॉलर रोट की दिक्कत आती है, उ, उ, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
आप बगीचे में खड़े हैं, आप देख रहे हैं, इसमें कोई भी डिजीज़ नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म।
अब हमने इसमें नीचे पहले चूना लगाया था और नीला थोथा लगाया था जड़ में, और उसको सिंचाई ठीक तरीके से की है, मतलब उसमें फ्लड सिंचाई नहीं हम करते कभी भी।
जी। अच्छा। हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ, एकदम से पानी खेत में खड़ा नहीं किया। हाँ।
हाँ, इनकी जड़ जो है ऊपर रख रखी हैं, मतलब उस पर चारों तरफ वो बना रखा है इसके, देख लीजिए आप, मेंढ लगा रखी है हमने ठीक से, इसकी फ्लड सिंचाई कभी नहीं करते।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो यही उसे बचाने का कारण है सबसे।
जी जी जी। हाँ, तो ठीक है किसान भाइयों, पपीते की बागवानी यदि आप करें तो इसमें दो बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा कि एक तो आप खेत को एक नाके यानी कि फ्लड इरिगेशन ना करें, जब भी करें हल्की सिंचाई करें और हो सके तो इसमें ड्रिप इरिगेशन सिस्टम का इस्तेमाल करें।
ताकि कॉलर रोट न आए पानी रुकने पर। और दूसरी सावधानी इसमें ये बरतनी पड़ेगी कि जो सकिंग पेस्ट हैं, उनका समय समय पर आप नियंत्रण करते रहें ताकि वायरस का फैलाव बगीचे में ना हो। तो आप सफलतापूर्वक फिर अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। धन्यवाद। ठीक है।
आपको भी धन्यवाद, आपने ये जानकारी ली और किसानों तक पहुँचे, इसके लिए मैं आभारी हूँ आपका।
जी। जी, धन्यवाद। जी जी, धन्यवाद।